अपने अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता। अगर मैं डरता तो मैं यहाँ तक नहीं पहुँचता, छोटी छोटी गलियों से निकल के मैं रोड पर आया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरा अल्लाह लेके आया, मेरी कोई औकात नहीं। आने वाला मेरा क्या आप ले लीजिए भैया, या अल्लाह लेगा क्या? मर, हम नहीं, आ, आप नहीं मरिएगा, या आप, आप आब हयात पी के आए हैं, क्या आप नहीं मरिएगा? की तरफ से आके बात कर रहे हैं या किसी की तरफ से आके बात कर रहे हैं, इसको खुलासा करिए। और Zaid Anwar एक, एक जमहूरी, जमहूरी अंदाज से पहुंचा था वहाँ, समझे? या किसी गूंस को या किसी गैंगस्टर को या किसी, किसी, किसी हुलीगन्स को लेकर नहीं पहुंचा था वहाँ। बंगाल में ये मस्जिद एक तारीखी मस्जिद है, और आप कहेंगे इस मस्जिद में उस वार्ड तो बंदा नहीं आएगा, उस इलाके से बंदा नहीं आएगा। है? मस्जिद नमाज पढ़ने के लिए हर मोमिन का हक है उस मस्जिद पे, वो किसी का खरीदा हुआ नहीं है मस्जिद, हर मोमिन का हक है। अगर कोई, कोई ठाकुर नहीं बैठा है कि ठाकुर ने बोला ये होगा, नहीं, ये चेयर जनता की है, जनता ने बैठाया और एक समाजी कारकुन को बैठाया था, किसी ठाकुर को नहीं बैठाया था कि ठाकुर हुक्म करेगा। बात पे गौर करिएगा। आपने देखा होगा कारी अमर फाउंडेशन उसकी इंटायर टीम और तमाम अरकान ने तीन दिन कबल एक डिपुटेशन लेके हम लोग nakhodamasjid के मुतवल्लिन, मुतवल्लिन ट्रस्टी के पास हम लोग डिपुटेशन लेके गए थे। उसके बाद एक न्यूज़ गर्दिश कर रहा है जिसमें लोगों ने बड़ी बड़ी बातें की हैं, उसी के सिलसिले में आप तमाम को बुलाया गया। देखिए, Zaid Anwar किसी से डरता नहीं है, Zaid Anwar डरता है, बरक डरता है, मेरे अल्लाह से डरता है, मेरे रब से डरता है, मेरे रब के अज़ाब से डरता है। और मैं उम्मीद करता हूँ ये डर सबको होना चाहिए। अगर Zaid Anwar इंसानों से डरता तो ज़ैन, Zaid Anwar ना बिल्ली के गले में घंटी नहीं बांधता। पूरे कलकत्ता, पूरा बंगाल वेट कर रहा था बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा। अल्लाह का करम है, मेरे अल्लाह का करम है कि Zaid Anwar ने बिल्ली के गले में घंटी बांध दी। आपने उनकी पूरी गुफ्तगू सुनी होगी, मैं भी सुनता रहता हूँ। उन्होंने अपनी, अपने, अपनी गुफ्तगू में उन्होंने कहा है, गुज़िश्ता कल एक, आप ही के चैनल में आया था, उन्होंने कहा है कि हेड इमाम साबिर साहब हेड इमाम थे, मैं उनके साथ होता था, तो आप उनके मुंह से सच निकल जाता है, अल्लाह सच निकाल देता है। तो जब हेड इमाम का जिक्र आया है तो ज़ेर और ज़बर की जब आपने बात की है तो सच वो था या सच पहले वाला था, इस पर गौर और तवज्जो करने की बात है। अवाम सब देख रही, सब जानती है।
क्या आप किसी इमाम साहब को हटाने के पक्ष में या फिर आप सिर्फ पेश इमाम को अपॉइंट करने के?
आप तमाम वहाँ मौजूद थे। कारी अमर फाउंडेशन जब डिपुटेशन दिया उसमें एक ही, एक ही, एक ही, एक ही डिपुटेशन था, एक, एक ही, एक ही पैराग्राफ था कि आप पेश इमाम कब बहाली करेंगे, कब, कब अपॉइंट करेंगे, सवाल यही था। उसमें तमाम 43 के तमाम लोग थे, 44 के तमाम लोग थे, पाक सर्कस के तमाम लोग थे, तमाम के तमाम मुसलमान लोग थे, और सब जाके एक अच्छा डिमांड था। इसमें, इसमें किसी को नाराज़ होने की बात नहीं है। अगर कोई नाराज़ हो रहा है, किसको, किस आका को खुश करने के लिए आप ना, खुश आका को खुश करने के लिए आप इस लहजे में बात कर रहे हैं, आका को खुश करने के लिए इस लहजे में बात कर रहे हैं तो गलत है ना।
ऐसा
देखिए, आप सियासत की बात करेंगे तो सियासत अगर Zaid Anwar करता तो कांग्रेस का झंडा लेके आता। मैं एक पार्टी से मुंसलिक हूँ, मैं तो कोई झंडा लेकर, मैं कारी अमर फाउंडेशन के आप प्रीवियस पेज में चले जाइए, कारी अमर फाउंडेशन सियासत करने कहाँ पहुँचा था? क्या आसनसोल पहुँचा था इमदादुल्लाह रशीदी के घर में? भाटपाड़ा में पहुँचा था, कांकी नारायण पहुँचा था, क्या भाट, क्या, क्या सियासत करने पहुँचा था? तो ये तमाम चीज़ आप इस तरह से बात नहीं करते, किसी लोगों की बात है, लोग कहते हैं। आप क्या देख रहे हैं, नज़रिया क्या अवाम देख रहे हैं ना। आज 99% मुसलमान चाहते हैं वहाँ पेश इमाम पेश हो, लोगों को हिम्मत नहीं हो रहा, मगर अल्हम्दुलिल्लाह इस प्रोग्राम के बाद लोगों को हिम्मत हो गया है। जब चिराग, जब चिराग बूझने के अनकरीब होता है ना तो चिराग फड़फड़ाता है।
चिराग बूझने के करीब होता है, चिराग फड़फड़ाता है। ये लहजे में बात होती है। आप कहते हैं, आप कहते हैं कि आप फ़ोन का बात क्यों नहीं किया, आप आओ बैठ के बात करेंगे। आपको बात करना था आप फ़ोन करते मुझे, मेरा नंबर किस किसको किससे नहीं मिलेगा आपको। अगर मैं हक पे हूँ तो आप मुझसे बैठ के बात करना चाहते तो फ़ोन करते। बातें इस तरह नहीं होती है, इस लहजे में बात नहीं होती है। कारी Zaid Anwar मीर मोहम्मद उमर साहब को भी देखा है, Zaid Anwar दिलीप चचा को भी देखा है गोलकोटी के, Zaid Anwar इससे पहले शमीम अनवर खान साहब को भी देखा है उसी वार्ड में, Zaid Anwar उससे पहले उससे पहले उससे पहले शोता इंदुरिया को भी देखा है, उससे पहले शगुफ्ता परवीन साहिबा को भी देखा है, उससे पहले अखलाक भाई को भी देखा है, उससे पहले जलील भाई को भी देखा है। मैंने ये तमाम का नाम को गिनाया आपको। बात पे गौर करिएगा, तवज्जो करिएगा। ये जो चेयर होता है ना, ये चेयर में कोई ठाकुर नहीं बैठा है कि ठाकुर ने बोला ये होगा, नहीं, ये चेयर जनता की है, जनता ने बैठाया और एक सामाजिक कारकुन को बैठाया था, किसी ठाकुर को नहीं बैठाया था कि ठाकुर हुक्म करेगा। बात पे गौर करिएगा कि आपका लहजा, मुझे बहुत अफसोस है इस लहजे पे, इस लहजे में बात नहीं होती है, इस लहजे से मुझे भी अफसोस है और मुझे मुझे यकीन है कि जिस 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 वार्ड के आप सरपरस्त बन रहे हैं उस वार्ड के तमाम के तमाम दानिश्वर हजरात आपसे नाराज़ हैं इस, इस लहजे से। इस लहजे में नरमी नहीं था, बात का ये लहजा होता है, बात इस तरह होती है। अगर बात इस तरह होती तो अदब क्या है फिर, हैं? आप इससे पहले एक एक बंगाली भाई हैं हमारे, मैं इनका नाम जानता, मुल्ला साहब, उन्होंने जो बात रखी थी बात मंजर आम पे आ गई कि लोग क्या पाल के रखते हैं आदमी को, बात वहीं पर आ गई। क्या आप क्या डराने की बात करते हैं, डरने की बात करते हैं? मैं अपने अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता। अगर मैं डरता तो मैं यहाँ तक नहीं पहुँचता, छोटी छोटी गलियों से निकल के मैं रोड पर आया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरा अल्लाह लेके आया, मेरी कोई औकात नहीं, लाने वाला मेरा रब। और रोड पे आया हूँ और यहाँ आया हूँ, यहाँ तक पहुँचा हूँ तो मेरे अल्लाह से डर है तभी यहाँ तक पहुँचा हूँ। किसी बंदे से नहीं डरा Zaid Anwar, ना डरेगा इंशाअल्लाह। को एक अच्छा मशवरा दे के चला गया हूँ कि इससे पहले भी कोई लोग थे, ये आखिर नहीं होता, आखिर आखिर नहीं होता कभी, दिमाग पे बात रखिएगा, कोई भी चीज़ आखिर नहीं है, ता क़यामत नहीं चलेगा। कोई आदमी वहाँ कुर्सी पे बैठ के, कोई आदमी पाँच साल के बाद फिर ये जमहूरियत है, जमहूरियत वाली बात करें, लहजा चेंज करें और लहजे में नरमी लाएं।
क्या अब भी आप अपने डिमांड पर कायम हैं?
कल भी कायम थे, आज भी कायम है, कल भी कायम रहेंगे। पेश इमाम की बहाली हो, हमने डेपुटेशन दिया, हमने पेश इमाम का जिक्र किया, किसी और ने मेरे बाद दो मिनट के बाद एक पेश इमाम का दो बंदे ने ला के दिया, उन्होंने बोला उन दोनों में से लाने, वो डिसाइड करेंगे मुतवल्लियान। ये मेरा जमहूरी हक है। उस मस्जिद में क्या आप रजिस्टर्ड कर दिए हैं कि यही बंदा जाएगा है या ये बंदा नहीं जाएगा? मस्जिद पूरे कौम के लिए, पूरे कौम के लिए मस्जिद है। आप मस्जिद को एक दायरे में बांध नहीं सकते। आप सोचिए मगरिबी बंगाल में ये मस्जिद एक तारीखी मस्जिद है और आप कहेंगे इस मस्जिद में उस वार्ड तो बंदा नहीं आएगा, उस इलाके से बंदा नहीं आएगा, मस्जिद नमाज पढ़ने के लिए हर मोमिन का हक है उस मस्जिद पे, वो किसी का खरीदा हुआ नहीं है मस्जिद, हर मोमिन का हक है। अगर कोई गलत हो रहा है उस बात को बोला जा सकता है, क्यों नहीं बोला जा सकता है? और आप कहते हैं ड्रामा हो रहा है, हैं? नौटंकी हो रहा है। नौटंकी क्या था इससे पहले आप बताइए, आप बताइए। जो मुअज़्ज़िन का और इमाम का कॉन्फ्रेंस हुआ, इन पे ये जनाब का क्या काम था? ये कहाँ के इमाम थे, ये कहाँ के मुअज़्ज़िन थे? क्या वो नौटंकी था या आका का हुक्म मान रहे थे? या आपने आका बना के रखा है, या आप गुलाम है कि आपको वहाँ जाना वहाँ जाना है? आप इस पर तवज्जो करें। जब आप बात करें तो बात सोच समझ के करें। काहे कि कौम मिल्लत की बात है और ये हक के लिए मैं बात उठाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ हर घर में बात हो रहा है और इंशाअल्लाह ये रंग लाएगा, कहीं ना कहीं रंग ला के आपको दिखाएगा और इंशाअल्लाह इस पर एक फ़ैसला होगा। मैं जब डिप्यूटेशन लेके गया था ना, उस डिप्यूटेशन में Zaid Anwar सिर्फ ward43 का था, उस डिप्यूटेशन में नाम लिखा हुआ था, आपके पास वीडियो में होगा। उसमें से अगर पाँच आदमी, हम लोग दस आदमी गए हैं, दस में से नौ वहीं के लोग थे, जो नम, वहीं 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 से मुराद है, वहीं के वहीं वहीं के मुसल्लीन थे, वहीं वहीं नमाज़ पढ़ते थे। वो दस साल से नमाज, दो साल कब एक माहौल बना मस्जिद में, मारा पीटी हुई, गाली गलौज हुआ, एक माहौल बना। दो साल से आपके काय को नीचे जूम नहीं रहेगा। आप कहाँ सो रहे थे? आपकी सरपरस्ती कहाँ थी? आप क्यों नहीं लेके सबको बैठे बड़े थे? तो मैंने तो बाकायदा अपने वीडियो में नाम लेके बोला था कि आप उतर के आइए, आप करिए, आपने अच्छा काम किया है, कौम ने आपको चुना, आपके इलाके के लोगों ने आपको चुना, मैं तो नाम लेके बोला था। मेरी किसी ज़ाती दुश्मनी थोड़ी है। आप किसके तरफ से आके बात कर रहे हैं? मिल्लत की तरफ से आके बात कर रहे हैं या किसी के तरफ से आके बात कर रहे हैं? इसको खुलासा करिए। और Zaid Anwar एक एक जमहूरी जमहूरी अंदाज से पहुंचा था वहाँ, समझे? या किसी गूंस को या किसी गैंगस्टर को या किसी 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 हुलीगन्स को लेकर नहीं पहुंचा था वहाँ। Zaid Anwar एक तहजीब और तरीका जो आइन सिखाता है, दस्तूर सिखाता है, कॉन्स्टिट्यूशन सिखाता है, उस तमाम अंदाज से हम वहाँ पहुँचे थे। आपका बहुत गुड क्वेश्चन है, ठीक है ना, ये वेरी गुड क्वेश्चन। मैं ये तमाम जो तस्वीर है, बात पर गौर करिएगा, मेरे फेसबुक पे है, ये कहीं से निकाल के नहीं डाले हैं। Zaid Anwar कंबल ओढ़ के अंदर में जर्दा नहीं पकाता। Zaid Anwar जो करता है सीना चौड़ा करके करता है। ये मेरा अंदाज है। अब इसको कुछ ध्यान से आप लेंगे, Zaid Anwar के फेसबुक पे चालीस, चालीस से ज़्यादा चार सौ फोटो इस तरह का है। उसमें मैं पिचकारी दे रहा हूँ होली में लोगों को, मैं उसमें आ, क्या बोलता हूँ उसका, छठ पूजा में मैं धूप काटी, नारियल, सूप वो भी दे रहा हूँ। आप तो तस्वीर जितना आपने देखा है, मैं तमाम पूजे में जाता हूँ। एक इमाम खड़े होकर पूरे बंगाल के अवाम को मुबारकबाद दे सकता है। कहाँ का इंसाफ है आपका कि पूजा मुबारक हो आप तमाम को, दुर्गा पूजा मुबारक हो, तब आप सवाल क्यों नहीं करते? Zaid Anwar जाके तो किसी के परब में जाकर शरीक होता है तो आप लोग बोलते हैं इस तरह की बात। हम होली का पिचकारी दिए हैं, मैं ward 44 से नॉमिनेशन था जी, लड़ा हूँ वहाँ से, वो हमारे लोग हैं, उनका परब मेरा परब है, यही भाईचारगी है। मगर बात यहाँ किस बात की हो रही है, इस पे बात करिए।
बात क्या हो रही है? बात ये हो रही है कि आज Zaid Anwar का सिर्फ एक डिमांड नहीं है पेश इमाम का, हर घर में ये बात हो रही, बीस साल से एक अरसा खाली है, आप उस जगह को फिल करें। चलिए भाई, आपका एक डेपुटेशन आया कि इस दोनों में से एक को डिसाइड करिए, आपका ये आपका पास आया वो डिसाइड करेंगे, मुतवल्लान डिसाइड करेंगे। मगर लहजा क्या था आपका? ये लहजे में बात होती है क्या? अरे एक जान आप ले लीजिए भैया, ये अल्लाह लेगा क्या? मर, हम नहीं, आ, आप नहीं मरिएगा, या आप, आप आब हयात पी के आए हैं क्या? आप नहीं मरिएगा? और मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है, मेरी माँ कहती है, और इस बात पे मुझे यकीन है, और मेरे अल्लाह से बड़ा कोई नहीं है।